नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं the news launcher. Bhajpa को एक और मोदी मिलने जा रहा है। मोदी मिलना आसान नहीं है और मोदी होना आसान नहीं है। अब मोदी मिलने जा रहे हैं तो कैसे हैं मोदी, ये वाले और जो आने वाले हैं, दोनों को समझना जरूरी है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी बचपन में रेलवे स्टेशन पर चाय बेचा करते थे, फिर शादी हुई, शादी के बाद घर बार छोड़ दिए और निकल गए हिमालय में, वहां लंबी तपस्या की। उसके बाद मोदी जी की जुबानी तमाम संघर्षों में शामिल रहे, भिक्षा मांगा, भिक्षा मांग के खाए, जीवन यापन किया। तभी बांग्लादेश की मुक्ति का संग्राम शुरू हो गया, बांग्लादेश को मुक्त करवाने में भी योगदान दिया, फिर संघ के लिए भी काम किया, भाजपा के लिए काम किया, और करते करते इन संघर्षों का परिणाम निकला कि सियासत में सफलता की सीढ़ियां चढ़े, गुजरात के सीएम बने, देश के पीएम बने, आज भी हैं। अब ऐसे ही एक किरदार की एंट्री होने वाली है सियासत में, abhijit gangopadhyay, Kolkata High Court के जस्टिस। ये पहले थिएटर में काम किए, रंगमंच में काम किए, पिताजी इनके बड़े वकील थे, फिर रंगमंच में काम किए, उसके बाद ये जो है, अ, उसमें पंजाब, अ, पश्चिम बंगाल सिविल सर्विस में शामिल हो गए, ए ग्रेड के अफसर बने, फिर उसको भी छोड़ दिया, फिर प्रैक्टिस करने लगे, वकालत करने लगे। वकालत करते करते 2018 में Kolkata High Court में जज हो गए और 18 से 24 तक अब तक जज थे। अब इसको भी छोड़ रहे हैं, हालांकि अगस्त में रिटायर होने वाले थे। अब ये छोड़ करके अब राजनीति में उतरेंगे। गंगोपाध्याय साहब का कहना है कि कोर्ट में सिर्फ उतना ही वो काम संभाल पा रहे हैं जो केस उनके पास आते हैं, जबकि उनको और ज्यादा काम करने की जरूरत है। पूरा देश, समाज, सबको संभालने की जरूरत है। बहुत गड़बड़ हो रहा है और खासकर ये गड़बड़ हो रहा है पश्चिम बंगाल में। अब इनके जज वाले जो कार्यकाल पर आप नजर डालेंगे तो संजय राउत ने बहुत सही कहा है। संजय राउत ने कहा है कि कोई भी सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, कोई भी एक्टिंग जस्टिस अगर है और वो इस्तीफा देकर राजनीति में जाता है तो आप कल्पना कर लीजिए कि बतौर न्यायाधीश उसने न्याय की देवी के लिए काम किया है, देश के लोकतंत्र के लिए काम किया है, देश के संविधान के लिए काम किया है, देश के आईन के लिए काम किया है, देश के कानून के लिए काम किया है, या किसी पार्टी के लिए काम किया है। सवाल खड़े होंगे।
abhijit gangopadhyay का अभी जो इतिहास आपने मोदी के समानांतर समझा था, इससे अलग भी बड़ा लंबा इतिहास है। मोदी की तरह सब कुछ करते हुए abhijit gangopadhyay भी पहुंचे हैं, कुछ छोड़ा नहीं। और सबसे बड़ी बात है कि अभिनय भी आता है उनको। गंगोपाध्याय साहब के अब थोड़ा सा हम कोर्ट के अंदर के क्रियाकलापों पर नजर डालते हैं, फिर समझ में आएगा कि भाजपा को एक नायाब हीरा मिलने वाला है। ये प्रभु 2022 में शिक्षक भर्ती 36,000 जो बहाली थी उसको इन्होंने निरस्त कर दिया और उसकी सीबीआई जांच की संस्तुति कर दी, आदेश दे दिया। शिक्षक भर्ती में जो है इनको घोटाला, कथित घोटाला जो था वो इनको नजर आया और इन्होंने हवाले कर दिया सीबीआई के। उस दरमियान कोर्ट में धक्का मुक्की लात घूसे तक की नौबत आई वकीलों के बीच और जज साहब के बीच। उस मामले में एक वकील को जेल भी भिजवा दिया था जस्टिस साहब ने। खैर, ये लड़ाई लंबी चली और उस मामले में भी उस वक्त justice abhijit gangopadhyay के फैसले पर कई सवाल खड़े हुए थे। मामला उतना ही नहीं रुका, आगे एमबीबीएस के एडमिशन में जाति प्रमाण पत्र फर्जी होने को लेकर के सीबीआई जांच की इन्होंने संस्तुति कर दी, उसके लिए भी आदेश जारी किया। इस पर भी विवाद खड़ा हो गया, सुप्रीम कोर्ट ने दखल किया, इसमें दखल दिया और फिर 5 सदस्यों की एक पीठ बनाई Kolkata High Court में और मामला इनसे हटा दिया गया। अब फिर शिक्षक भर्ती पर आते हैं। शिक्षक भर्ती में डिवीजन बेंच ने गंगोपाध्याय के आदेश पर रोक लगा दी। यानी ये बंगाल के करप्शन को ढूंढ ढूंढ करके सीबीआई के हवाले कर रहे थे और सुप्रीम कोर्ट दखल देता था या उसी हाई कोर्ट का कोई जज और दखल देता था और उस पर रोक लगती थी। यहां तक कि जो एमबीबीएस में एडमिशन में फर्जी जाति प्रमाण पत्र का कथित स्कैम जिसकी जांच की आदेश दी justice abhijit gangopadhyay ने, उस केस में तो मामला जस्टिस वर्सेस जस्टिस का हो गया, दो न्यायाधीश आमने सामने हो।
अब कहानी और आगे इनकी सुनिए। ये बतौर हाई कोर्ट जस्टिस एक न्यूज चैनल को इंटरव्यू देते हैं। वहां पर तो चंद्रचूड़ साहब को इंटरवीन करना पड़ा था। इन्होंने एक न्यूज चैनल को इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में बाकायदा राजनीतिक कार्यकर्ता के तरीके से इन्होंने Mamata बनर्जी सरकार पर, शिक्षक भर्ती घोटाले पर, इस सब पर खूब जमकर अपनी भड़ास निकाली। उस इंटरव्यू में अगर नीचे जो हम लोग एस्टन बोलते हैं, जहां नाम लिखा होता है, पदनाम लिखा होता है, उसको न पढ़ता कोई आदमी तो सोचता कि अभी बंगाल में भाजपा में कोई नई नई ज्वाइनिंग हुई है। और नई ज्वाइनिंग वाला जानते हैं ज्यादा बयान काटता है, तो ज्यादा बयान काट रहे थे। लेकिन तब जस्टिस थे, जज साहब थे हाई कोर्ट के। अब मामला इनका है क्या, बंगाल में इस समय चारों तरफ चर्चा है कि जस्टिस गंगोपाध्याय अब भाजपा में आएंगे और उन्होंने क्लियर कट साफ साफ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को इस्तीफा भेजा और उसके बाद साफ कर दिया कि अदालतों में तो मैं बस उन्हीं मामलों को देख पाता हूं जो इतना सारा अत्याचार संसार में हो रहा है, जो कोर्ट तक आते हैं। अब मुझे बड़े क्षेत्र में जाना है और बड़े क्षेत्र में जाकर के काम करना है। खासकर शिक्षा के क्षेत्र में तमाम लोगों पे जांच चल रही है, तमाम लोग जेल में हैं, उसको दुरुस्त करना है। लेबर में ये पीएफ वगैरह का मामला है, इसमें भी दखल देना है। अब लेबर का मामला टच करने का मतलब समझिए, बंगाल वामपंथियों का, कम्युनिस्ट का गढ़ रहा और जहां भी कम्युनिस्टों का गढ़ रहा है वो लेबर ट्रेड ऑर्गेनाइजेशंस डेवलप होती हैं। अब वहां पर भी पैठ करना चाहते हैं, लेकिन अब संकट यह है कि इस्तीफा दे चुके हैं। अब इस्तीफा देने के बाद अगला निशाना कहाँ है? जो चर्चा है, मैंने बताया कि बंगाल में भाजपा में शामिल होकर के लोकसभा चुनाव, यही 24 का लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। अगस्त 2024 में ही रिटायरमेंट था justice abhijit gangopadhyay जी का। अगस्त में बचा कितना वक्त है? मार्च चल रहा है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, पांच महीने। पांच महीने पहले एकाएक एक ख्याल आया कि इस देश को और खासकर बंगाल को उनकी सेवा की काफी जरूरत है। तामलुक पर नजर है। तामलुक जहां से सुवेंदु अधिकारी, भाजपा के इस समय बंगाल के फायर ब्रांड और फेस सुवेंदु अधिकारी, उनके भाई दिव्येंदु अधिकारी सांसद हैं, उसी सीट पर तामलुक पर नजर है और वहां से टिकट ये संभावनाएं जताई जा रही हैं। बंगाल में चर्चा भी है कि तामलुक से टिकट भी मिलने वाला है। अब इस सारे प्रकरण के बाद मैंने बताया आपको, जब इंटरव्यू इन्होंने चैनल को दिया था, उस वक्त इस देश के चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने इस मामले पर चिंता जाहिर की थी। लेकिन चिंता जाहिर करने का वक्त गुजर चुका है। क्या चंद्रचूड़ साहब इस मामले पर संज्ञान लेंगे? संज्ञान लेने का विषय इसलिए है क्योंकि इस देश के लोकतांत्रिक ढांचे को सुरक्षित रखने के लिए और मजबूत बनाए रखने के लिए जो तीन स्तंभ हैं, न्यायपालिका, कार्यपालिका और व्यवस्थापिका, इनके बीच जो चेक एंड बैलेंस का अंतर संबंध बना हुआ है उसको कायम रखना बहुत जरूरी है। और कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच चेक एंड बैलेंस लंबे वक्त पहले ही खत्म हो चुका है, खत्म हो गया है। वहां न चेक है न बैलेंस है, वहां पे चेक एंड मेट है, सह और मात है। लेकिन एक स्तंभ न्यायपालिका, उसने इस अंतर संबंध में जो चेक एंड बैलेंस का अंतर संबंध था, उसने व्यवस्थापिका और कार्यपालिका दोनों को चेक एंड बैलेंस करके रखा हुआ था, आंशिक रूप से या अधिक आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से, जितना आप अलग-अलग मामलों में देखेंगे, लेकिन रखा था कुछ ना कुछ, थोड़ा बहुत रखा था। अब जो परंपरा justice abhijit gangopadhyay शुरू कर रहे हैं, इसके बाद न्यायपालिका, व्यवस्थापिका और कार्यपालिका, इन तीनों स्तंभों के बीच चेक एंड बैलेंस खत्म होकर के चेक एंड मेट शुरू हो जाएगा, सह और मात का खेल शुरू हो जाएगा। अगर कोई भी एक्टिंग जस्टिस रिटायर्ड जब सियासत में लाभ तलाश रहे थे, तब तो इस देश में गंभीर चर्चाएं हुई हैं, बड़े सवाल खड़े हुए हैं। जैसे रंजन गोगोई राज्यसभा गए, उन पर सवाल खड़ा हुआ, आयोग के चेयरमैन बनाए जाने पर सवाल खड़े होते हैं। लेकिन अगर एक्टिंग जस्टिस हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का वो इस्तीफा दे करके सीधा राजनीति में कदम रख रहा है, तो इस पर सिविल सोसाइटीज से लेकर के, सदन से लेकर के और स्वयं सुप्रीम कोर्ट, माननीय सर्वोच्च न्यायालय और माननीय सर्वोच्च न्यायालय के माननीय सर्वोच्च न्यायाधीश तक चर्चा का विषय होना ही चाहिए।
इस परंपरा से अगर ये परंपरा बन गई और इस परंपरा को भी ये बताया जाने लगा कि ये समाज कल्याण के लिए हो रहा है, ये प्रदेश सुधार के लिए हो रहा है, ये जन सुधार के लिए हो रहा है, ये भ्रष्टाचार निवारण के लिए हो रहा है, ये पाप के अंत के लिए हो रहा है, तो इतना तो तय है कि लोकतंत्र का अंत हो जाएगा, क्योंकि फिर जनता बेबस निरीह बनी रहेगी। न्यायपालिका में बैठा व्यक्ति राजनीतिक पार्टी का काम करेगा अपने राजनीतिक भावी राजनीतिक हितों को देखते हुए, और जब न्यायपालिका भी राजनीतिक दलों द्वारा संचालित होने लगेंगे तो उसी दिन लोकतंत्र का अध्याय समाप्त। इति श्री लोकतंत्र कथा तय मानिए। इसलिए justice abhijit gangopadhyay को सादर नमन करते हुए ये निवेदन है इस देश के माननीय सर्वोच्च न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ साहब से कि वो इस विषय पर संज्ञान लेकर के इसे जरूर बहस का केंद्र बनाएं। इस देश के सत्तानसी राजनीतिक दल के लोग, मोदी परिवार के लोग, ये तो इस विषय को भी राष्ट्रहित का विषय बताएंगे और इसे भी बताएंगे, देखिए देश की भलाई के लिए, Mamata बनर्जी को उखाड़ फेंकने के लिए, पश्चिम बंगाल में रामराज लाने के लिए जज साहब ने इस्तीफा दिया है। तो फिर अगर जज, जज साहब लोगों के इस्तीफा देने से ही रामराज आना है तो फिर न्यायपालिका खत्म कर दो, फिर मत्स्य न्याय। खैर उम्मीद करेंगे ऐसा हो ना। लॉन्ग लिव डेमोक्रेसी, हमारा लोकतंत्र दीर्घजीवी हो, इसी कामना के साथ मुझे इजाजत दीजिए। आप देखते रहिए न्यूज़ लॉन्चर। नमस्कार।